हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका सेकेंड पार्ट इस वीडियो सीरीज़ के ऑन मार्कोव चेन्स। इसमें आ, मैंने एक आ, पहले पहले पार्ट में मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने एक प्रोग्राम का डेमोन्स्ट्रेशन किया था और कोड वॉक थ्रू करवाया था कि कैसे हम एक Next Word प्रिडिक्ट कर सकते हैं कोई एक यूज़र टाइप कर रहा है। आप इसको Chatbots में यूज़ कर सकते हैं, यूज़र टाइप कर रहा है आपको सजेस्ट कर सकते हैं। और आप आ, नहीं, ये सेम एग्जांपल आपके स्विफ्ट कीबोर्ड्स में भी देखा होगा कि आप कुछ टाइप करते हैं और आपको ऑटो सजेशंस मिलते हैं कि आपका Next Word क्या होना चाहिए। तो मैं आपको इससे पहले आ, आपको इस पार्ट में आपको थ्योरी एक्सप्लेन करूं, मैं आपको एक क्विक डेमो दे देता हूं उस एप्लीकेशन का जो मैंने पिछले वीडियो में आ, दिखाई थी। तो इस एप्लीकेशन को रन करेंगे ऐसे Python और फाइल नेम मैंने टाइप किया आई स्पेस, इसने ऑटो सजेस्ट किया लाइक। चलो मैं इसको एक्सेप्ट कर लेता हूँ। टैब दबाया मैंने, इसने उसको बाद लाइक के बाद सजेस्ट किया कि ML और रीडिंग एक पॉसिबिलिटी है, तो मैं रीडिंग लिख देता हूँ। तो लाइक रीडिंग, तो मैं अगर लाइक रीडिंग के कॉम्बिनेशन के बाद सिस्टम मुझे सजेस्ट करता है कि रीडिंग के बाद बुक्स या ML आना चाहिए, like I like reading books और I like reading ML. तो ये ऑटो सजेशंस आ रहे हैं। मैंने ML टाइप किया और उसके बाद सिस्टम ने एंड दिखाया, मतलब सिस्टम एग्जॉस्ट हो चुका है, सिस्टम का फ्लो एंड हो चुका है, अब इसके पास और कोई सजेशंस नहीं है। ठीक है, तो मैं आपको इसकी थ्योरी एक्सप्लेन करता हूँ। इसमें मार्कोव चेन्स को यूज़ करने के लिए आपको एक स्टेट डायग्राम बनाना होगा। स्टेट डायग्राम्स में आप ये डिसाइड ये डिफाइन करेंगे कि आपके पॉसिबल स्टेट्स क्या हो सकती हैं। आपके आप नीचे देखिए, आपको एक ट्रेनिंग डाटा दिखाई दे रहा है स्टेट डायग्राम में। तो मैंने उसमें चीज इस कॉम्प्लेक्सिटी कम करने के लिए मैंने सिर्फ तीन ही एग्जांपल सेंटेंसेस लिए हैं। Do you like reading ML, I like ML books, I like reading books, right. इसमें हर वर्ड एक फीचर की तरह है और सिस्टम उसको रिकॉग्नाइज करता है, उसको डिटेक्ट करता है कि पहला स्टेट क्या था, पहली वर्ड क्या टाइप किया था यूजर ने, उसके बाद क्या टाइप किया और उसके उसके बेस पे Next Word क्या होना चाहिए। अब यहाँ पर देखते हैं तीन सेंटेंसेस में पहला वर्ड या तो डू है या आई है, राइट। तो हम यहाँ पे तीन चीज़ें डिटेक्ट करेंगे, फर्स्ट वर्ड, सेकंड वर्ड और बाकी सारे ट्रांजिशंस। तो यहाँ पे आपका पहला वर्ड है डू और आई, राइट। तो इन दोनों की प्रोबेबिलिटी क्या बनेगी, फिफ्टी फिफ्टी, तो नो, इसकी प्रोबेबिलिटी बनेगी वन थर्ड और टू थर्ड, क्योंकि देर तीन सेंटेंसेस हैं, राइट। तो निकली वन आई डू, मुझे let me correct this, मैं इसकी प्रोबेबिलिटी डू की प्रोबेबिलिटी वन थर्ड कर देता हूँ और आई की probability six six point six six कर देता हूँ, पॉइंट सेवन, क्योंकि एक बटा तीन और दो बटा तीन, पॉइंट थ्री और point six is equal to seven बनेगा, राइट। अब हम इजी एग्जांपल से स्टार्ट करते हैं। डू के बाद क्या आता है? डू के बाद आ, हमारे ट्रेनिंग में है यू। यूज़र नॉर्मल यूज़र ने पिछले पहले यू टाइप किया था, राइट। तो मैं आपको कोड में दिखा देता हूँ पहले कि आई और डू कैसे आया था। डू की प्रोबेबिलिटी पॉइंट थ्री थ्री आई थी और आई की प्रोबेबिलिटी पॉइंट सिक्स सिक्स आई थी। ये इस कोड की आपको अगर पूरी डिटेल देखनी है तो आप मेरा दूसरा वीडियो देख सकते हैं, जिसका लिंक मैंने अपना इसके इसमें डाल दिया है आपके डिस्क्रिप्शन में। अब हमारा फर्स्ट वर्ड डिटेक्ट हो गया। अब हम चलते हैं सेकंड वर्ड की तरफ। सेकंड वर्ड आपका इस केस में आता है डू के लिए आएगा आपका यू, करेक्ट। और क्योंकि इस पूरे सेंटेंस में डू कहीं पे भी नहीं है तो इसकी प्रोबेबिलिटी बनेगी हंड्रेड परसेंट। डू के बाद हमेशा यू ही आता है, तो सिस्टम अगर आप डू टाइप करते हैं तो यूजर सिस्टम आपको हमेशा यू ही सजेस्ट करेगा। अब आई के लिए भी देख लेते हैं। आई इन दोनों सेंटेंसेस में आई के बाद लाइक आया है, तो लाइक की प्रोबेबिलिटी आपकी बनेगी हंड्रेड परसेंट अगेन, क्योंकि आई के बाद हमने कभी कुछ टाइप नहीं किया, तो सिस्टम आपको सजेस्ट करेगा लाइक he. आपका सेकंड वर्ड भी डिसाइड हो गया है। ये दोनों में दोनों डिक्शनरीज हमारी कोड में टॉप पे डिफाइन की हुई हैं। इसके बाद हम लेते हैं थर्ड वर्ड। आ, मैं आपको दिखा देता हूँ कोड में कहाँ पे है, अगर आपको डाउनलोड करके रीड करना चाहते हैं तो फर्स्ट सेकंड एंड स्टेट्स। तो यू के बाद आपका आता है लाइक, और इसमें पूरे सेंटेंस में कहीं और यू नहीं है, तो यू के बाद लाइक आएगा, उसकी प्रोबेबिलिटी है hundred percent, so it will be one. Do you के बाद लाइक आता है एज पर ट्रेनिंग, राइट। और यू लाइक के बाद रीडिंग, यू लाइक, यू कहीं नहीं आया पहले, यू एक जगह आया, तो इसकी प्रोबेबिलिटी भी आपकी बनेगी hundred percent. You like reading, do you like reading M L and all that stuff, ठीक है। तो अब चलते हैं लाइक रीडिंग। जो आपका लाइक और रीडिंग का कॉम्बिनेशन आता है, उसके बाद आपका इस सेंटेंस में है ML, तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या बनेगी, हंड्रेड परसेंट नो। एक और सेंटेंस है जिसमें लाइक और रीडिंग का कॉम्बिनेशन आया है, तो इसलिए इसकी प्रोबेबिलिटी आपकी बन जाएगी फिफ्टी परसेंट, आधी हो जाएगी। और वो है उसके बाद का जो आपका वर्ड सजेस्ट करेगा सिस्टम वो होगा बुक्स या ML. बुक्स की प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट, ML की प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट। इसी तरह से हम बाकी सारे वर्ड्स की प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट कर लेंगे अपने स्टेट डायग्राम में। I like M L, M L की प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट, क्योंकि आई लाइक के बाद ML आता है, आई लाइक के बाद रीडिंग आता है सेंटेंस टू और सेंटेंस थ्री में, नहीं तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी हो गई, राइट। तो हम इस स्टेट डायग्राम कैसे फिनिश कर देते हैं बाकी सेंटेंसेस डाल के, आप इसको देख लीजिए।
आपका आएगा लाइक ML के बाद बुक्स एंड उसकी प्रोबेबिलिटी आपकी होगी 100% और उसके बाद ये फिनिश हो जाएगा। तो ये जो हमारी मैट्रिक्स बन, जो हमारी डिक्शनरी बनेगी Python में, उस वो होगी हमारी ट्रांजिशन डिक्शनरी। और मैं एंड को स्टार्ट से कनेक्ट कर देता हूँ क्योंकि हमारे को आगे एक मैट्रिक्स बनानी है, हालांकि हम इसको कनेक्ट नहीं भी कर सकते और मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करूंगा कि ऐसा क्यों हुआ है। अब देखिए, हमने जो पॉसिबल स्टेट्स थी, स्टार्ट तो to, start to I, do you, you like, like reading, reading M L, reading books, ऐसे करके हमने सारी स्टेट्स वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल में डाल ली हैं। बट डिफरेंस है कि आपका जो एक्स एक्स एक्सिस पे है वो आपकी है करंट स्टेट, और जो वाई पे है यानी आपकी जो रोज हैं, रो और कॉलम जो मैट्रिक्स है उसमें एक करंट स्टेट है और एक नेक्स्ट स्टेट है। तो आप देख सकते हैं ऊपर करंट स्टेट लिखा है फ्रॉम, नीचे लेफ्ट साइड में लिखा है टू, तो आपका इस स्टेट से नेक्स्ट स्टेट में जाएगा। तो मैंने यहाँ पे नंबर डाल दिया, लेट मेरे को करेक्ट करेक्ट कर लेता हूँ नंबर जो पिछली गलती थी वहाँ पर। तो स्टार्ट से या तो वो डू आएगा या आई आएगा, राइट। तो 33 67 आ गया और हमका टोटल हो गया 1। इस मैट्रिक्स की खास बात ये होनी चाहिए कि डायमेंशंस बराबर होनी चाहिए और टोटल सम 1 होना चाहिए। तो 33 67 1, आप अगर बाकियों को कैलकुलेट करेंगे तो उनका भी सम आएगा। तो मैंने उसको ग्रीन कलर में आपको दिखा रखा है। तो आपकी मैट्रिक्स बन गई, आपका फ्लो चार्ट रेडी है, राइट, आपका स्टेट डायग्राम रेडी है। तो अब इसका क्या करना है, मैं आपको थोड़ा सा पहले आपको ये दिखा देता हूँ कि इसमें नंबर्स कैसे डले हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप करते हैं डू यू, तो आप करते हैं यू लाइक, या डू यू किस कौन सा लेते हैं, हम लेते हैं do you, do you like. Do you के बाद आपके लाइक की प्रोबेबिलिटी 100% है, राइट। तो हम वहाँ चलते हैं और डू यू देखते हैं कहाँ है। डू यू करंट स्टेट आपकी है, तो उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेट आपकी नहीं चाहिए यू लाइक। तो आप देखेंगे हाईलाइटेड एरिया में अब मैंने 1 डाला है और 100% बाकी सब में 0, क्योंकि और कोई किसी जगह ट्रांजिशन होने की कोई प्रोबेबिलिटी नहीं है, राइट। अब इस तरह आपकी मैट्रिक्स प्रिपेयर आप कर लेंगे। अब इस मैट्रिक्स का क्या किया जाए, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। उससे पहले मैं आपको एक्सप्लेन करूं, मैं दोनों को साथ-साथ रख देता हूं ताकि आप इसको वेरीफाई कर सकें, आप इसको देख सकें कि आपके नंबर्स वगैरह सब सही डले हैं कि नहीं। क्योंकि अगर आपके नंबर आगे पीछे आपके अगर, आ, कुछ गलती हुई तो आपके रिजल्ट्स करेक्ट नहीं आएंगे। ठीक है, मैं थोड़ी देर के लिए रोक देता हूँ यहाँ पे, आप इसको देख लीजिए, वेरीफाई कर लीजिए।
ओके, नाउ हम ये देखते हैं कि हमने मैट्रिक्स क्यों बनाई, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब आप हमारा मार्कोव स्टेट, मार्कोव चेन्स का काम है अगली स्टेट को गेस करना, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी ये गेस करना, राइट। तो वो हम कैसे कर सकते हैं, उसके लिए हमारे को थोड़ा सा मैथ करना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि सिस्टम कंप्यूटर तो सिस्टम तो हमेशा नंबर्स को ही आइडेंटिफाई कर सकता है। तो हम चलते हैं स्लाइड फोर, सब मैथ्स। हमको नेक्स्ट स्टेट आइडेंटिफाई करने के लिए हमारे पास दो मैट्रिक्स होनी चाहिए। वन इज Probability Matrix जो हमने बना ली है पिछली स्लाइड में, और एक होती है करंट स्टेट। अगर यूजर ने टाइप किया आई, राइट, तो आपके जितने पॉसिबल कॉम्बिनेशंस हैं वर्ड्स के, उसके अंदर आई कौन सी स्टेट पे आया है, कौन सी जगह पे आया है, आप वहां पे वन कर देंगे तो आपकी हो जाएगी करंट स्टेट। आप जब MAtrix multiplication करेंगे तो आपको नेक्स्ट स्टेट आ जाएगी। अब देखते हैं एक एग्जांपल में, आपने लिया यू लाइक रीडिंग, यू और लाइक के बाद अगर रीडिंग आता है तो आप रीडिंग जहां पे है, सपोज यूजर ने डाला है लाइक, तो लाइक जहां पे होगा इस में आप वहां पे वन कर देंगे। या हमने किया इसको वन टू थ्री फोर फाइव पे, हम आपको बताते हैं फाइव पे क्यों किया है। वन टू थ्री फोर फाइव, देखिए पांचवें नंबर पे यू लाइक है, राइट, लाइक है, लाइक लाइक वर्ड जो है यूजर ने टाइप किया है, तो इसलिए हम यूजर की जो मैट्रिक्स बनी है अभी उसके अंदर हम वहां पे कर देंगे पांचवें नंबर पे वन, और इस मैट्रिक्स को हम मल्टीप्लाई करेंगे हमने जो Probability Matrix है तो हमारा स्टेट आएगी, जो नीचे रिजल्ट आएगा वो आएगा, जब आप देख सकते हैं पोजीशन सिक्स पे वन आएगा। देखते हैं पोजीशन सिक्स पे क्या है, one two three four five six, reading, like reading. तो ये सिस्टम ने बोला कि आपका लाइक के बाद रीडिंग आएगा, यही हमारी स्टेट भी बता रही है, करेक्ट। हम यहाँ थोड़े और एग्जांपल देख सकते हैं Python कोड के साथ, and this will be interesting. ये मैट्रिक्स मैंने डिफाइन कर लिया है, में सारे नंबर्स डाल लिए हैं, और हम लेते हैं आपकी, हम यूज़ करेंगे N P dot matmul matrix multiplication, NumPy का फंक्शन होता है, एंड हम डालेंगे पोजीशन, हम लेते हैं वर्ड रीडिंग, Next Word ले लेते हैं रीडिंग। रीडिंग का पोजीशन देख लेते हैं कि एक दो तीन चार पाँच छः, छठे पोजीशन पे है रीडिंग। तो हम छठे पोजीशन, हम छठे यूज़र की जो मैट्रिक्स है उसमें छठे नंबर पे वन कर देंगे और बाकी सबको ज़ीरो। छः, छः को वन किया और बाकी सबको ज़ीरो कर देंगे। MAtrix multiplication करेंगे, हमारे पास आता ही है एक नया एरे आएगा जिसके अंदर हमारे पास पोजीशन वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन्थ और एट्थ पोजीशन पे फिफ्टी फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी बताई है। तो तीन चार पाँच छः सात आठ ML या बुक्स, राइट। स्टेट डायग्राम में देखते हैं कहाँ पे है। ML बुक्स, रीडिंग के बाद ML या बुक्स आना चाहिए, राइट। पीछे चल के देखते हैं, रीडिंग, लाइक रीडिंग के बाद या ML या बुक्स आना चाहिए, करेक्ट। यही हमारी स्टेट डायग्राम भी यही कहता है, राइट। तो हमने जो स्टेट डायग्राम बनाया है और हमारे जो Probability Matrix है, हम यूजर के साथ, जब हम यूजर के इनपुट के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे को नेक्स्ट सजेशन मिलता है कि नेक्स्ट सजेशन क्या होना चाहिए, और वो सजेशन की वैल्यू हम यहाँ से उठा लेते हैं। तो ये सेकंड जनरेशन मैट्रिक्स है, सेकंड जनरेशन मार्कोव चेन्स है। आप इसको और एक्सटेंड कर सकते हैं, बट हमारे केस में सेकंड जनरेशन तक काम चल जाएगा। तो दोस्तों आपको ये कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो आप लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको और नए वीडियोस के बारे में नोटिफाई रहना है तो। अच्छा, थैंक्स फॉर वॉचिंग।